पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री Mamata Banerjee इस वक्त Congress के लिए परेशानी का सबब बनी हुई हैं। वो लगातार हाथ को कमजोर करने के लिए हुंकार भर रही हैं, लेकिन वहीं अब उत्तर प्रदेश में सपा प्रमुख Akhilesh यादव भी ममता के मुरीद बनते जा रहे हैं। आज उन्होंने विजय रथ यात्रा के दौरान ममता की तारीफ में जमकर कसीदे गढ़े, जिससे महागठबंधन की तस्वीर धुंधली पड़ने के साथ साथ Congress की राह भी मुश्किल होती दिख रही है। साल 2017 में Congress का हाथ थामकर यूपी के लड़के का नारा लगाने वाले Akhilesh यादव के मन में इस कदर कड़वाहट भरी है कि वो अब की बार हाथ मिलाने को तैयार नहीं है, बल्कि Akhilesh तो Congress पर बरसने वाली Mamata Banerjee के मुरीद हुए जा रहे हैं। उन्होंने झांसी में विजय यात्रा के दौरान न सिर्फ बीजेपी को अपने निशाने पर लिया, बल्कि दीदी की भी तारीफ की। उन्होंने कहा कि जिस तरह Mamata Banerjee ने बंगाल में बीजेपी का सफाया किया, उसी तरह यूपी में सपा बीजेपी का सफाया करेगी। दरअसल सपा प्रमुख से ममता के बीजेपी के खिलाफ विकल्प बनाने पर सवाल पूछा गया था। इस पर उन्होंने कहा कि मैं Mamata Banerjee का स्वागत करता हूं। जिस प्रकार से उन्होंने बंगाल में बीजेपी का सफाया किया है, अब यूपी में भी हम यही काम करके दिखाएंगे। इसी के साथ ही Akhilesh ने बीजेपी पर बरसते हुए कहा कि बुंदेलखंड की जनता ने बीजेपी को जमकर वोट दिए थे, लेकिन उन्हें बदले में कुछ नहीं मिला। डबल इंजन की सरकार ने बुंदेलखंड के लिए कुछ नहीं किया, उल्टा जो काम पिछली सरकार ने चलाए थे उन्हें भी बंद कर दिया। लेकिन इस बार यहाँ की जनता बीजेपी को शून्य कर देगी। बीजेपी के लिए बुंदेलखंड के दरवाजे बंद हो जाएंगे। इतना ही नहीं, Akhilesh यादव ने कहा कि ये नाम बदलने वाले लोगों को जनता बदल देगी। बदलाव होगा, लहर चली है, जनता लहर की ओर चल रही है। इस सरकार ने पुलिस के माध्यम से अन्याय कराया है, इसकी कल्पना नहीं कर सकते। जाति धर्म के आधार पर भेदभाव किया गया, इस बार बीजेपी का सफाया हो जाएगा। अब Akhilesh ने भले ही अपने भाषण में बीजेपी के खिलाफ जोरदार हुंकार भरी हो, लेकिन ममता का मुरीद बन उन्होंने नए संकेत भी दिए हैं, जो Congress के लिए न केवल यूपी में बल्कि महागठबंधन में भी मुश्किल पैदा कर सकते हैं। db live ki report.